प्रिय विद्यार्थियों, कल हमने अलंकारों के अर्थ, अलंकारों की परिभाषा और अलंकारों के महत्व के विषय में जानकारी प्राप्त की थी। मुझे आशा है कि आपको लाभ प्राप्त हुआ होगा। संक्षेप में अगर दोहराएँ तो अलंक्रियते अनेन इति अलंकारः, अलंकरोति इति अलंकारः, अर्थात काव्य के शोभा विधायक धर्मों को अलंकार कहा जाता है। अलंकार तीन प्रकार के कहे गए हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। आज हम अनुप्रास और लाटानुप्रास के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। अनुप्रास अनुप्रास शब्द को देखें तो यह अनु, प्र, आस इस तरह से बनता है। अनु का अर्थ है वर्णन किए जाने वाले भाव या रस के अनुकूल। प्र का अर्थ है प्रकर्ष या निकटता से। आस का अर्थ है बार बार रखा जाना, बार बार आना। अर्थात वर्णनीय रस की अनुकूलता के अनुसार वर्णों का बार बार और पास पास प्रयोग होना अनुप्रास अलंकार कहलाता है। तात्पर्य यह है कि भाव और रस के अनुरूप जिन वर्णों की आवश्यकता है, जिन वर्णों से उस रस या भाव में अभिवृद्धि होती है, उन वर्णों का बार बार और पास पास प्रयोग होना अनुप्रास अलंकार कहलाता है। सीधी सरल भाषा में कहें तो वर्ण या वर्ण समूहों का दो या दो से अधिक बार आना अनुप्रास अलंकार होता है। उदाहरण के लिए, भव्य भाव में भयानक भावना भरना नहीं, यहाँ पर भ वर्ण की आवृत्ति हुई है, अतः यहाँ अनुप्रास अलंकार कहा जा सकता है। अनुप्रास अलंकार के चार भेद कहे गए हैं, छेकानुप्रास, वृत्त्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास और अंत्यानुप्रास। छेकानुप्रास जहाँ वर्ण या वर्ण समूह केवल दो बार आता हो, वहाँ छेकानुप्रास अलंकार होता है। जैसे भरत भारती मंजु मराली, यहाँ पर भ, र तथा म वर्ण की आवृत्ति दो बार हुई है। इसी प्रकार र वर्ण को देखें तो वो भरत में र, भारती में र और साथ ही साथ ही मराली में भी र की आवृत्ति होती है, लेकिन मराली में जो र है वो कुछ दूरी पर है, अतः छेकानुप्रास के अंतर्गत ही यह परिगणित होगा।
अगला उदाहरण है, कानन कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिम बारी बयारी। यहाँ पर क, भ, घ, ब वर्ण की आवृत्ति दो बार हुई है, अतः यहाँ पर भी छेकानुप्रास हो, होता है। अगला है वृत्त्यानुप्रास। इसमें एक वर्ण या वर्ण समूह की आवृत्ति एक से अधिक बार होती है, अतः जब वर्ण या समूह, वर्ण समूह दो या दो से अधिक बार आता हो, वहाँ वृत्त्यानुप्रास कहा जाता है। जैसे झांक न झंझा के झोंकों में खुल खुल झुककर खुले झरोखों से, यहाँ पर झ वर्ण की आवृत्ति बहुत बार हुई है, अर्थात दो से अधिक बार हुई है, अतः वृत्त्यानुप्रास कहा जाएगा। अगला उदाहरण है रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम। यहाँ पर आधे न और द की आवृत्ति कई बार हुई है और पास पास हुई है, साथ साथ हुई है, अतः वृत्त्यानुप्रास अलंकार होगा। अगला है श्रुत्यानुप्रास। जब एक ही स्थान से उच्चारित होने वाले वर्णों का प्रयोग किया जाए, वहाँ पर श्रुत्यानुप्रास अलंकार होता है। अर्थात जब एक ही स्थान, मुख के एक ही स्थान, जैसे दंत्य, ओष्ठ्य, मूर्धन्य आदि एक ही स्थान से उच्चारित होने वाले वर्णों का प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर श्रुत्यानुप्रास अलंकार होता है। जब पाठक उन वर्णों को उच्चारित करता है तो विशिष्ट सौंदर्य की सृष्टि होती है। यहाँ पर श्रुति में अलंकार है, अतः इसे श्रुत्यानुप्रास कहा जाता है। उदाहरण देखें, दिनांत था थे दिननाथ डूबते, सधेनु आते ग्रह ग्वाल बाल थे। यहाँ पर दंत्य वर्णों की आवृत्ति हुई है, अर्थात दांत और जिह्वा के संयोग से ध्वनित होने वाले या उच्चारित होने वाले शब्दों का, वर्णों का प्रयोग हुआ है, अतः यहाँ पर श्रुत्यानुप्रास है। विश्लेषण करें, देखिए द दिनांत में द, न, त, थ थ, थे का थ, फिर द, न न, थ, फिर ते का त, तो यहाँ पर दंत्य वर्णों की आवृत्ति हुई है, अतः श्रुत्यानुप्रास है। अगला उदाहरण देखें, तुलसीदास सीदति निसदिन देखत तुम्हारी निठुराई। यहाँ पर भी दंत्य वर्णों की आवृत्ति हुई है, जैसे त, ल, स, द, स स, द, त, न, स, द, न, फिर द, त, त, र, न, फिर र, फिर ई, इस तरह से दंत वर्णों की आवृत्ति हुई है, इसलिए यहाँ पर श्रुत्यानुप्रास कहा जाएगा। अगला भेद है अंत्यानुप्रास। जब दो या दो से, जब दो या दो से अधिक शब्दों या वाक्यों या छंदों के चरणों के अंत में अंतिम दो स्वरों के बीच के व्यंजन सहित आवृत्ति होती है तो वहाँ अंत्यानुप्रास अलंकार होता है। अर्थात जब दो या दो से अधिक शब्दों या वाक्यों या छंदों के चरणों के अंत में अंतिम दो स्वरों के बीच के व्यंजन सहित, अर्थात आगे और पीछे के स्वर और उसका बीच का व्यंजन के साथ अगर उसकी आवृत्ति होती है तो अंत्यानुप्रास अलंकार होता है। अर्थात जब उपर्युक्त स्थानों पर एक जैसे स्वर या व्यंजन आते हैं तो अंत्यानुप्रास अलंकार होता है, जैसे तुकांत कविता में देखा जा सकता है। उदाहरण देखिए, धीरज धर्म मित्र अरुनारी, आपत काल परखिए चारी। यहाँ पर प्रथम पंक्ति का नारी शब्द देखिए और आपतकाल परखिए चारी का चारी शब्द देखिए। यहाँ पर जो अंतिम स्वर, बीच का व्यंजन और उसके आगे वाले स्वर का अर्थात आरी, इस स्वर और व्यंजन का आरी शब्द मतलब शब्द का की मतलब आवृत्ति हो रही है नारी में और चारी में। आरी आरी की आवृत्ति पद के अंत में हुई है, अतः यहाँ पर अंत्यानुप्रास कहा जाएगा। अगला उदाहरण है, शेष महेश गणेश दिनेश सुरेश जाहि निरंतर ध्यावे। यहाँ पर प्रथम शब्द देखें, शेष, महेश, दिनेश, गणेश। यहाँ पर एस जो शब्द है अर्थात ए स्वर, सव्यंजन और उसके साथ जुड़ा हुआ अस्वर, इनकी आवृत्ति हुई है शेष महेश में, गणेश में, दिनेश में, सुरेश में। अतः यहाँ पर अंत्यानुप्रास अलंकार होता है। इसी तरह से एक उदाहरण और देखें, नभ आली चाली निशा चटकाली धुनिकीन। यहाँ पर आली की आवृत्ति हुई है, अतः यहाँ पर भी अंत्यानुप्रास कहा जाएगा। आगे के अलंकारों को जानने के लिए हमें वर्ण और शब्द का अंतर जानना चाहिए। वर्णमाला के वर्ण जैसे क, ख, प, फ आदि वर्ण हैं, वहीं वर्णों का सार्थक समूह अर्थात ऐसा समूह जिसका अर्थ निकले शब्द कहा जाएगा। हमने अनुप्रास जाना, यह वर्णमूलक अर्थात वर्ण पर आधारित अलंकार है, अतः यह वर्णमूलक अलंकार है। आगे हम शब्द पर आधारित शब्दमूलक अलंकारों को जानेंगे। अगला अलंकार है लाटानुप्रास। कुछ विद्वान इसे अनुप्रास का ही पांचवा भेद मानते हैं, जबकि कुछ विद्वान अलग अलंकार स्वीकार करते हैं क्योंकि ये शब्द पर आश्रित अलंकार है। लाटानुप्रास की परिभाषा देखें। जब कोई शब्द या वाक्यांश दो या दो से अधिक बार आए परंतु अर्थ एक ही रहे और उसका अन्वय प्रत्येक बार भिन्न हो तो लाटानुप्रास अलंकार होता है। तात्पर्य क्या है कि शब्द या वाक्य का टुकड़ा दो या दो से अधिक बार तो आए, लेकिन अर्थ प्रत्येक बार उसका एक ही रहे, अर्थ में भिन्नता नहीं होनी चाहिए, परंतु अन्वय उसका प्रत्येक बार भिन्न हो। अन्वय भिन्न हो या वाक्य में उसकी स्थिति भिन्न प्रकार की <clears throat> हो तो वह लाटानुप्रास अलंकार होता है। उदाहरण के लिए, हे उत्तरा के धन रहो तुम उत्तरा के पास ही। यहाँ पर उत्तरा शब्द दो बार आया है, दोनों बार अर्थ एक ही है, परंतु पहले उत्तरा शब्द का अन्वय धन के साथ है तो वहीं दूसरे उत्तरा शब्द का अन्वय पास शब्द के साथ है, अतः यहाँ लाटानुप्रास अलंकार है। दूसरा उदाहरण लेते हैं, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। यहाँ प्रथम बार आया मनुष्य कर्ता कारक है और दूसरी बार आया मनुष्य संप्रदान कारक है। पहले का अन्वय है के साथ और दूसरे का अन्वय के लिए मरे के साथ है। हमें लाटानुप्रास में यह ध्यान रखना चाहिए कि इसमें शब्दों की, वाक्यांशों की आवृत्ति तो होती है, लेकिन उसका अर्थ नहीं बदलता। उसका अर्थ प्रत्येक बार एक ही होता है, हर बार उसका अर्थ वही होता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। अतः यहाँ पर लाटानुप्रास होता है। लेकिन जैसे ही वाक्य का, जैसे ही शब्द का अर्थ बदल जाता है, वैसे ही लाटानुप्रास नहीं रहता, अलंकार भी बदल जाता है। पुनः लाटानुप्रास का एक उदाहरण हम और देख लेते हैं। पूत सपूत तो क्यों धन संचय, पूत कपूत तो क्यों धन संचय। आज इतना ही, कल हम अगले अलंकारों के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।